सबसे पहला सवाल है, Paytium किस देश की कमपनी है? Which country's company is Paytium? Options है, A. USA, America B. Russia, Russia, Russia C. India, Bharat D. China, China इसका सही जवाब है, Option C. India, Bharat सवाल दूसरा भारत का भाक्राबान किस नदी पर बना है? Which Indian river, भाक्रादैम is built on? Options है, A. Satlaj, B. Yamuna, C. Chenab, D. Spiti इसका सही जवाब है, Option A. Satlaj प्रश्न तीसरा, कौन से फल में सबसे ज़्यादा कैल्शियम होता है? Which fruit contains the highest amount of calcium? Options है, A. Apple, सेब, B. Fig, अंजीर, C. Chinese gooseberry, कीवी, D. Pongrenate, अनार इसका सही जवाब है, Option B. Fig, अंजीर Question No. 4 भारतिय सिनेमा के जनक कौन है? Who is the father of Indian सिनेमा? Options है, A. डादा साहिब फलके, B. रिशिकेश मुखरजी, C. बीमल्रॉय, D. शाम बेनेगल इसका सही जवाब है, Option A. दादा साहिब फलके पाचवा सवाल, भारत में सबसे महेंगा दूद किस जानवर का है? Which animal's milk is the most expensive in India? Options है, A. काउ, गाए, B. सीगोट, बक्री, C. बफेलो, भैस, D. डॉंकी, गधी इसका सही जवाब है, Option D. डॉंकी, गधी गधी काफी कम मात्रा में दूद पैदा करती है, और दूद निकालने की कठिन प्रक्रिया के कारण यहाँ दूरलब बन जाता है। गधी के दूद में प्रचुर पोशक तत्व इसे अतिरिक्त विशेश बनाते हैं, जो इसकी उची कीमत को ठहराते हैं। गधी के दूद की कीमत इस बात पर निर्भर करती है कि आप कहा है और यहाँ कितनी आसानी से उपलब्द है। यहाँ अधिक महेंगा दूद भी है क्योंकि यहाँ जल्दी खराब भी हो जाता है। केवल एक किलोग्राम पनीर बनाने के लिए लगबग 25 लिटर ताजे गधी के दूद को मत कर संसाजित किया जाता है। गधी के दूद में प्रचूर मातरा में प्रोटीन, वेटैमिन और खनिज होते है। इस दूद के सेवन से वाइरस और बैक्टिरिया से होने वाली पेट की बिमारियों को कम किया जा सकता है। यह दूद हड्डियों के लिए भी अच्छा है और अच्छे बैक्टिरिया के विकास को बड़ावा देने में मदद करते हैं और आद के स्वास्त में सुधार करता है। भारतिय बाजार में गदी का दूद दो हजार रुपे से लेकर साथ हजार रुपे प्रती लीटर तक बिखता है। Donkeys produce a significant lower volume of milk and the tricky milking process make it a rare find. The cost of donkey milk varies depending on where you are and how readily available it is. It is also more expensive milk because it spoils quickly. Around 25 liters of fresh donkey milk is churned and processed to make just 1 kilogram of cheese. The rich nutrients in donkey milk make it extra special just if hang its higher price tag. Donkey milk boasts abundant proteins, vitamins and minerals. Consumption of this milk can reduce stomach ailments caused by viruses and bacteria. This milk is also good for bones and helps in boosting the growth of good bacteria and improves gut health. In India donkey milk is sold from ₹2000 to ₹7000 per liter. phi a A A A A A I A A A